आज हम बनाने वाले हैं ग्रेवी वाली बहुत ही टेस्टी arbi ki sabji. ये सब्जी मेरे घर में सबको बहुत पसंद है। आप भी इस तरह बनाकर देखिएगा, आपके घर में सबको बहुत ही पसंद आएगी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। अरबी मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ 400 ग्राम अरबी को अच्छे से छील कर उसके बाद धो लिया है और इसे चलने में निकाल लिया है। इसे हम सूखे कपड़े से पोंछ लेंगे, उसके बाद लंबे आकार में कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे गोल आकार में भी कट कर सकते हो, जैसे भी आपको पसंद हो। अरबी को कट करने से पहले चाकू और आपकी हथेलियों पर थोड़ा सा तेल लगा लीजिएगा ताकि इसे कट करने के बाद इचिंग ना हो। तो ये देखिए, हमने सारी अरबी को काट लिया है। अब हम एक पैन लेंगे, इसमें हम एक से दो चम्मच तेल डाल देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखिए और अब हम इसमें ये सारी अरबी डाल देंगे। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। मसालों में हमने यहाँ आधा चम्मच नमक लिया है, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल दीजिए और एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डाल दीजिए। और अब हम मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अरबी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक कि इन पर एक क्रिस्पी सी कोटिंग नहीं आ जाती है। मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है और इसे कंटिन्यू चलाने की ज़रूरत नहीं रहेगी, आप बीच-बीच में इसे चलाते रहिएगा। अरबी को 90% तक यहीं पका लेना है। तो इस तरह से फ्राइड अरबी की जब हम सब्जी बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। लेकिन यदि आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में सब्जी बना रहे हैं तो डीप फ्राई कर लीजिएगा। और ये लीजिए, अरबी हमारी फ्राई हो गई है, एकदम क्रिस्पी कोटिंग आ गई है इस पर, ये सॉफ्ट हो गई है। लगभग 10-12 मिनट लगे हैं हमें इसे फ्राई करने में। तो गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए। तो चलिए अब हम arbi ki sabji बना लेते हैं। इसके लिए कढ़ाई में मैंने तीन बड़े चम्मच तेल लिया है। तेल के गर्म हो जाने पर इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल दीजिए और आधा छोटा चम्मच से थोड़ा सा कम अजवाइन लिया है। इसमें कोई खड़े मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। एक चौथाई चम्मच के करीब हींग डाल दीजिए। अब हम लो फ्लेम पर 10-12 सेकेंड के लिए जीरा और अजवाइन को अच्छे से भून लेंगे। और अब हमने यहाँ दो एकदम बारीक कटे हुए प्याज लिए हैं। प्याज को आप चाहें तो कद्दूकस करके डाल दीजिए या पीस कर भी डाल सकते हो। प्याज को हम तीन से चार मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे या जब तक ये पूरी तरह से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। और ये लीजिए, प्याज हमारा बढ़िया से भून गया है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हमने यहाँ पर एक चम्मच अदरक और लहसुन को क्रश करके लिया है। पेस्ट भी लिया जा सकता है। अदरक लहसुन को भी हम प्याज के साथ दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। और ये लीजिए, हमने अदरक और लहसुन को अच्छे से भून लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को एकदम लो पर कर देंगे और इसमें कुछ मसाले डालेंगे। हमने यहाँ पर डेढ़ छोटा चम्मच धनिया जीरा पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दीजिए और एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाला है। मसालों की क्वांटिटी आप अपनी पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हो। मसालों को भी दो मिनट के लिए भून लेंगे। दो चम्मच पानी डाल दीजिए ताकि मसाले जले नहीं। और बस अब हम मसालों को तब तक भूनेंगे जब तक कि इनके किनारों से तेल ना निकलने लग जाए। और ये लीजिए, मसाला हमारा बहुत अच्छे से भून गया है। तो बस अब हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर को कद्दूकस करके लिया है। टमाटर को एकदम बारीक कट करके ले सकते हो या मिक्सर में पीस कर भी लिया जा सकता है। साथ ही मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्च डाल दी है। हरी मिर्च को बीच में से मैंने कट करके डाला है। और अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालते टाइम ध्यान रखिएगा क्योंकि हमने अरबी को फ्राई करते टाइम भी नमक डाला था। और अब हम टमाटर को तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका सारा पानी ना सूख जाए और मसालों से फिर से तेल सेपरेट ना होने लग जाए। तो मैं इसे खुले में ही मीडियम टू हाई फ्लेम पर भून रही हूँ। आप चाहें तो इसे ढक कर मीडियम फ्लेम पर भी पका सकते हो। और ये लीजिए, लगभग तीन से चार मिनट में टमाटर अच्छे से भून गए हैं। जब मसाला अच्छे से भून जाता है तो वो कढ़ाई या पैन छोड़ने लग जाता है। तो मसाला हमारा अच्छे से भून गया है। अब हम गैस की फ्लेम को एकदम लो पर कर देंगे और इसमें एक चौथाई कप फेंटा हुआ दही डालेंगे। दही रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए और खट्टा नहीं होना चाहिए, वरना सब्जी का टेस्ट खराब हो जाएगा। अब हम कंटिन्यू चलाते हुए दही को लो फ्लेम पर पहले मिक्स करेंगे और जब दही अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम गैस की फ्लेम को मीडियम पर कर देंगे और इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे जब तक कि ग्रेवी में हल्का सा उबाल आना शुरू नहीं हो जाता है। और ये देखिए, उबाल आना शुरू हो गया है। तो बस अब हम दही को भी दो मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। तो इस तरह से आप पकाकर बनाएंगे तो सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और ये लीजिए, दही को भी हमने दो मिनट के लिए पका लिया है। हमारी ग्रेवी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें ये फ्राई की हुई अरबी डाल देंगे। पहले हम अरबी को मसालों के साथ मीडियम फ्लेम पर अच्छे से मिक्स करेंगे। अरबी हमारी 90% तक पकी हुई है तो हमें इसे ग्रेवी में बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। और ये लीजिए, हमने अरबी को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब हम इसमें लगभग एक से डेढ़ कप गर्म पानी डाल देंगे ताकि कुकिंग प्रोसेसिंग चलता रहे। तो यदि आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आप इसमें ज़्यादा पानी भी डाल सकते हो। अच्छे से सबको मिक्स कर लेंगे। और अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो कर देंगे और सब्जी को ढक कर लगभग आठ से दस मिनट के लिए पकाएंगे। बीच में दो से तीन बार इसे चला दीजिएगा।
सब्जी को पकाते हुए हमें लगभग 10 मिनट हो गए हैं और ये हमारी सब्जी लगभग तैयार हो चुकी है। आपको लगे कि ग्रेवी कम है और चाहिए तो आप इसमें इस वक्त भी गर्म पानी डाल सकते हो और कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हो। तो बस अब हम इसमें एक छोटा चम्मच के करीब कसूरी मेथी डाल देंगे। रोस्टेड कसूरी मेथी है। साथ ही आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल दीजिए। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद सब्जी को एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर और पका लीजिए। और ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी अरबी मसाला बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अरबी भी पूरी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है। इसे चेक कर लीजिए, इस तरह से फोक से बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को सिंपल चपाती के साथ खाइए या राइस के साथ, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।